पहली वाली छोड़ के गई तब इतना दुख नहीं हुआ होगा जितना आज होगा। ये जान के कि समोसा और आलू दोनों इंडिया के नहीं हैं। उफ, ये है ब्रेन बिस्किट्स। यार Samosa India का नहीं है, ये हार्ट ब्रेकिंग न्यूज़ जो है मुझे कुछ सालों पहले पता चली जब मैं मिडल ईस्ट में था और वहां पे मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी डिश दिखी जिसे लोग समूसा कहते थे। समूसा, नॉट समोसा, समूसा है। और ऑफ कोर्स उसमें आलू नहीं, मिन्स्ड मीट डलता है। इनफैक्ट दुनिया में जहां पे भी जाओ, इंडिया छोड़ के समोसा मतलब उसके अंदर जनरली आपको मीट दिखेगा, it's always non veg. Well, समोसे का कनेक्शन आता है पर्शिया से, है। पर्शिया में बहुत बहुत हजारों साल पहले एक पिरामिड शेप की एक पेस्ट्री बनती थी जिसका नाम था समसा। अब ऑफ कोर्स पुराने जमाने में कल्चरल एक्सचेंज जो होता था वो होता था मर्चेंट्स के थ्रू। मर्चेंट्स ट्रैवल करते थे पूरी दुनिया में, तो मर्चेंट्स की वजह से सेंट्रल एशिया से, अफ्रीका से इंडिया तक आया समोसा और इंडिया के आगे फिर ईस्ट एशिया की तरफ भी निकल गया। तो जहां जहां समोसा पहुंचा वहां पे उसके लोकल वर्जन्स बनते गए। ऑफ कोर्स इंडिया में मुगलों के टाइम पे भी समोसा सुल्तानों का फेवरेट था। अबू फजल जो एक स्कॉलर थे, स्टेट्समैन थे और आईना अकबरी के लेखक, उन्होंने भी अकबर के कोर्ट में समोसा बड़ा एंजॉय किया जाता था, ये लिखा हुआ है। इब्न बतूता जो मोरक्कन ट्रैवलर थे, जब इंडिया आए चौदहवीं सेंचुरी में, उन्होंने भी तुगलक के दरबार में समोसा सर्व किया जाता था, ये कुछ कहीं रिकॉर्ड करके रखा हुआ है। Well, according to them dish का नाम था sambusak, which was a triangular pastry जिसमें मटर, मीट, बादाम, ये सारी चीजें जाती थी। एंड ऑफ कोर्स समोसा जो था शरबत के साथ पिया जाता था। उस जमाने में चाय तो थी नहीं उधर, है ना, तो शरबत के साथ पीना पड़ता था। चाय समोसे का जो कॉम्बो है वो बस हमने एंजॉय किया है, है कि नहीं? वेल, समोसा तब से हमारे साथ ही है। अब मुगल तो चले गए, अंग्रेज आए, अंग्रेजों को भी समोसा बड़ा पसंद आया। अब पसंद तो आना ही है यार, ये लोग आलू उबाल के उसमें नमक डाल के बोलते हैं this is a delicacy, mashed potato. यार आलू उबाल के कौन खाता है, है? आलू उबाल के खाने वालों को तो समोसा पसंद आना ही था। अब ये तो समोसे की बात हो गई, लेकिन समोसे में डलने वाला जो आलू है वो भी बड़ा नया नया मेहमान है इंडिया में। सेवनटीन सेंचुरी में पोर्चुगल से आलू इंडिया में आया। उसके पहले जैसे मैंने बताया समोसा बेसिकली नॉनवेज ही होता था। अब समोसा ना इंडियन है ना आलू इंडियन है, लेकिन हम जो है मेहमान नवाजी में एक्सपर्ट है, तो कोई चीज या कोई लोग हमें पसंद आ जाए तो हम जाने नहीं देते, समझ रहे ना? तो अब समोसा इंडिया का ही समझ लीजिए। यह ब्रेन बिस्किट्स शो पसंद आए तो फॉलो जरूर करना and don't forget to rate and review the show अगर आप एप्पल या फिर स्पॉटिफाई पर इसे सुन रहे हैं। अगले एपिसोड में मिलते हैं। Stay tuned in.